Day Monday, date 12 April 2021, class third, chapter number one. आपके चैप्टर का नेम है सेफ्टी फर्स्ट, सुरक्षा सबसे पहले। Let's we read. We should always be careful regarding our safety. Safety habits must be followed to avoid any kind of trouble. हमें अपनी सुरक्षा को लेकर, सुरक्षा क्या होती है? सेफ्टी। हमें अपनी सेफ्टी को लेकर हमेशा क्या रहना चाहिए? सावधान रहना चाहिए, चौकन्ना रहना चाहिए, केयरफुल रहना चाहिए। Safety habits must be followed to avoid any kind of trouble. Trouble क्या होता है? परेशानी। हमें किसी भी तरह की परेशानी से बचने के लिए सुरक्षा आदतों का पालन करना चाहिए। सुरक्षा आदतों क्या होती हैं? सेफ्टी हैबिट्स। सेफ्टी मतलब सुरक्षा और हैबिट्स का मतलब क्या होती है? आदतें। तो हमें सुरक्षा आदतों का क्या करना चाहिए? उन्हें फॉलो करना चाहिए, उन्हें मानना चाहिए, उनका पालन करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, write R for the right action and W for the wrong action. जो गलत बात है उसके लिए हम आर लिखेंगे और जो जो सही बात है उसके लिए आर लिखेंगे, जो गलत बात है उसके लिए डब्ल्यू लिखेंगे। जो सही बात है उसके लिए आर, आर का मतलब क्या है? राइट, और डब्ल्यू का मतलब क्या है? Wrong. Let's we read. First देखिए, we should use sharpeners not blade to sharpen the pencils. हमें पेंसिल को तेज करने के लिए शार्पनर का उपयोग करना चाहिए, ना कि ब्लेड का। जब आप पेंसिल तेज क्यों करते हो? क्योंकि आपकी हैंडराइटिंग सुंदर हो। अगर हैंडराइटिंग सुंदर होगी तो आपको गुड भी मिलेगा। तो अपनी पेंसिल को शार्प करने के लिए हमें, हमें हमेशा शार्पनर का यूज करना चाहिए, हमेशा भी शार्पनर का उपयोग करना चाहिए, ना कि ब्लेड का। ब्लेड आपको हार्म पहुंचा सकता है, आपकी उंगली कट हो सकती है ब्लेड से, तो ब्लेड का यूज नहीं करना चाहिए। ऑलवेज पेंसिल को शार्प करने के लिए शार्पनर का यूज करना चाहिए। ये बिल्कुल करेक्ट बात है, तो उसके लिए आप आर लिखोगे। We should ride the bus when it stops. क्या हमें बस को तभी रोकना चाहिए जब वह रुक जाए? यस, हमें तभी रोकना चाहिए जब वो रुक जाए। देख, आर सेकंड पे क्या लिखोगे आप? आर, राइट, ये राइट सेंटेंस है। नेक्स्ट देखिए, we should quarrel with strangers. Quarrel क्या होता है? झगड़ा करना। क्या हमें स्ट्रेंजर्स, स्ट्रेंजर्स कौन होते हैं? अजनबी, जिसे हम जानते नहीं, जो हमें, हम जिसको हम जानते नहीं है वो हमारे लिए क्या है? स्ट्रेंजर्स हैं। हमें अजनबियों से झगड़ा करना चाहिए?
करना चाहिए या नहीं? नहीं करना चाहिए। तो ये बोल रहे हैं करना चाहिए तो ये रॉन्ग है। तो उसके लिए आप डब्ल्यू लिखोगे। ये रॉन्ग सेंटेंस है। नेक्स्ट देखिए we should not बच्चे आप यहाँ पे ओपन लिख लेना। We should not open the door for strangers हमें स्ट्रेंजर्स uh, के लिए अजनबियों के लिए क्या हमें दरवाज़ा खोलना चाहिए? नहीं खोलना चाहिए। देखो यहाँ पे नॉट लिखा है ना नहीं खोलना चाहिए। बिल्कुल करेक्ट बात है। हमें अजनबियों के लिए दरवाज़ा नहीं खोलना चाहिए तो राइट इसके लिए आप आर लिखोगे। राइट नेक्स्ट देखिए we should not take any gift from strangers हमें अजनबियों से कोई उपहार नहीं लेना चाहिए। हमें जो लोग हमें जानते नहीं हैं, उनसे कोई तोहफा नहीं लेना चाहिए। नहीं लेना चाहिए ना? नॉट लिखा हुआ है तो ये सही बात है। तो अब यहाँ पे क्या लिखोगे? आर नेक्स्ट देखिए। We should remember our home address क्या हमें अपने घर का पता याद रखना चाहिए? यस yes, ये बिल्कुल अच्छी बात है। आप सबको अपने घर का पता होना चाहिए आपका घर कहाँ है आपके घर का घर हाउस नंबर क्या है आपके जो आप स्ट्रीट में रहते हो उसका नाम क्या है आपको अपना पूरा एड्रेस पता होना चाहिए। तो we should remember our home address yes हमें रिमेम्बर याद होना चाहिए। ये क्या है? राइट नेक्स्ट देखिए we should alight from a running bus we should alight from a running bus क्या हमें चलती बस से उतरना चाहिए? नो no. इससे क्या हो सकता है? एक्सीडेंट हो सकता है, हमें चोट लग सकती है। तो इसलिए हमें चलती बस से कभी भी उतरना नहीं चाहिए। तो इसके लिए आप यहाँ पे क्या लिखोगे? डब्ल्यू रॉन्ग ये रॉन्ग सेंटेंस है। नेक्स्ट देखिए। We should go to the market mall with our parents हम अपने माता पिता के साथ बाज़ार या मॉल हमें जाना चाहिए? यस yes, मम्मा पापा के साथ तो हम कहीं पे भी जा सकते हैं। अगर बड़े हमारे साथ हैं तो उनके साथ हम कहीं पे भी जा सकते हैं। तो ये राइट ये राइट सेंटेंस है तो उसके लिए आप आर लगाओगे। नेक्स्ट देखिए we should use cutter for paper cutting क्या हमें पेपर को कट करने के लिए कटर का यूज़ करना चाहिए? नहीं, अभी हम बहुत छोटे हैं तो कटर का यूज़ हमें नहीं करना चाहिए। इसके लिए आप यहाँ पे क्या लिखोगे? डब्ल्यू यहाँ पे मैंने आर लिखा हुआ है, आप यहाँ पे क्या लिखोगे? डब्ल्यू गलती से नेक्स्ट देखिए, we should use zebra crossing while crossing the road. क्या हमें जेब्रा क्रॉसिंग, जब हम जेब्रा क्रॉसिंग को क्रॉस करते हैं तो हमें सड़क पार, मतलब जब हम पार करते हैं, सड़क को पार करते हैं, उस समय हमें जेब्रा क्रॉसिंग का उपयोग करना चाहिए। यस, अगर जेब्रा क्रॉसिंग बनी हुई है तो हमें उसी के ऊपर से जाना चाहिए, उसको उससे ही क्रॉस करके सड़क को पार करना चाहिए। ये बिल्कुल सही सेंटेंस है, उसके लिए आप आर लिखोगे। नेक्स्ट देखिए, we should play on the road. We should play on the road. क्या हमें सड़क पर खेलना चाहिए? नो, सड़क पर खेलने से क्या हो सकता है? एक्सीडेंट हो सकता है, हमें चोट लग सकती है। तो घर के आसपास पास जो पार्क होते हैं या घर पे आप वहीं पे खेला, खेल सकते हैं। अगर आप रोड पे खेलोगे तो आपको काफ़ी चोट लग सकती है। तो ये रॉन्ग, ये रॉन्ग सेंटेंस है, उसके लिए आप डब्ल्यू लिखोगे। नेक्स्ट देखिए, we should not run on the road. क्या हमें रो, रोड पर, सड़क पर भागना नहीं चाहिए? यस, हमें सड़क पर भागना नहीं चाहिए, तो ये राइट है, तो आर लिखोगे इसके लिए आप। नेक्स्ट देखिए, we should not accept chocolates from our friends. हमें अपने दोस्तों से चॉकलेट ले लेनी चाहिए। We should not, नहीं लेनी चाहिए, हमें अपने दोस्तों से चॉकलेट नहीं लेनी चाहिए। रॉन्ग, दोस्त तो हमारे फ्रेंड्स होते हैं, उनसे तो हम चॉकलेट ले सकते हैं, बट हमें अजनबियों से कुछ भी नहीं लेना चाहिए। अगर जो लोग हमें जानते नहीं हैं उससे हमें कोई फूड, कोई चॉकलेट, कोई कैंडी, कोई टॉफी नहीं लेनी चाहिए। तो जो हमारे फ्रेंड्स नहीं हैं, जो हमारे फ्रेंड्स नहीं हैं तो उनसे नहीं लेनी चाहिए, जो हमारे फ्रेंड्स हैं हम उनसे ले सकते हैं। तो we should not accept chocolates from our friends. हमें अपने दोस्तों से चॉकलेट स्वीकार नहीं करना चाहिए। रॉन्ग, हमें कर लेना चाहिए। यहाँ पे इन्होंने नोट लिखा हुआ है, अगर फ्रेंड्स हैं उनसे कर लेना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, we should not take lift from strangers. Lift क्या होते हैं? जब हम कहीं जा रहे हैं और रास्ते में हम किसी को हाथ करके रोक लेते हैं कि भैया हमें यहाँ तक छोड़ देना। अगर वो स्ट्रेंजर हैं, वो लोग अगर आपको जानते नहीं हैं तो उनसे हेल्प आपको नहीं लेनी है, उनसे लिफ्ट आपको नहीं लेनी है। अजनबियों से लिफ्ट कभी नहीं लेनी चाहिए। तो नोट लिखा हुआ है, नहीं लेनी चाहिए, यस नहीं लेनी चाहिए, तो क्या आएगा? राइट, ये राइट सेंटेंस है। बच्चे इसको ध्यान से फिल करना। Thank you, have a nice day.